तो गाईज आज आए हैं बाउचर रोड पे वहाँ पे बहुत सारे गाड़ियों तो आज मैं जा रहा हूं बाउचर रोड वहाँ पे बहुत सारे गाड़ियों का कलेक्शन होता है सेकेंड और नए गाड़िया भी होती है बट मेजरली सेकेंड गाड़िया सेल के लिए होती है तो वही मैं अभी निकल पड़ा हूं तो फॉर्स टाइम मैंने आज बस से ट्राइवल करने वाला हूं अज आज डाव मेरा ओफिस था तो मैं बस से कभी ट्राइवल किया है नहीं तो इस इस मैं फर्स ट्रिप बस से ट्राइवल करने की भी है तो विद आज अज आज आए है वाचल रोड पर वाप बहुत सारे गाडियों का कलेक्शन है अल्मोस सभी ब्रांड की गाडिय आए आड़ी, पॉसे, जैगवर, लैंड रोवर, खिया, स्कोडा, जो जो गाड़ी है न सब गाड़ीयों के शोरूम्स यहाई पर है, यह आपको एक व्यूग बताता हूं, जस्त अ सेकेंड तो अभी और थोड़ा अंदर जाके आपको दिखाता हूं जैसे के गाइस मैंने बोला हम लोग बाउचर रोड पर पहुंच गए है और यह मैप है, यहाँ पर अलमुस्ट सब शोरूम्स अविलेबल है, अकॉर्डिंग तो दे मैप, यू कैन गो वेरेवर यू वांट तो गो, विच ब्रैंड यू वांट तो सी, विच कार यू वांट सेकंड एंड उसके बाजू मैं और एक रेंज रोवर है, उसकी प्रैस भी अलमुस्ट फिफ्टीफई लाग से, विच इस अगें सेकंड एंड, और यहां पर यहां पर यह पूरा जैगवर का कलेक्शन है, तो बहुत सारी गाडिया अविलेबल है, तो बहुत सारी गाडिय उनके रेंज से स्टार्ट हो रही है, विच विच इस गोई अप तो लाइक वन लाग ऑलसो, विच इस अगें इन सेकंड एंड, और यहां पर यहां पर जो जो कार्स में कवर कर पा रहा हूं, और जो जो मेरे आई कैप्चर कर रहे हैं, मैं उसको पूरा वीडियो में कवर करने का ट्राइ कर रहा हूं, तो सहारे गाड़ी का प्राइस अंदर लिखा हुआ है, इन पाउंड, तो मुझे फोर्ड का यह ट्रक्स बहुत ही धमाल लगे, तो लाइक फॉर्चुनर का भी बाप दिख रही है, और यह 40,000 का ट्रक्स फोर्ड का था ट्रक्स उसके बाद हम लोग जा रहे थे आगे आगे, तो यहां पे कुछ नई गाड़ी है, अभी दिखी मुझे जो शोरूम के अंदर होती है, तो जो भी शोरूम के अंदर होती है वो सब नई गाड़िया होती है, और बाहर majorly sale के लिए second hand गाड़िया available होती है, तो right hand side पे मुझे दो धमाल Ferrari दिखी, एक red और yellow color में, उसके बाद थोड़ा आगे गए हम लोग, तो मुझे एक bike का शोरूम भी दिखा, but bike was very expensive in UK, majorly you know, 6 and 7 lakh के अबावी range start हो रहा था, and it's up to like 15-16 lakh, तो हम लोग जादा रुके नहीं, और फिर हम लोग आगे गए, फिर आगे एक toy shop दिखा, तो मैं सोचा थोड़ा explore कर रहू, because pranil के लिए, आगे जाके अगर मुझे toys लेना है, कुछ लेना है, तो मैं probably यहाँ पर आ सकता हूँ, it is not that far, और यह toy shop इतना बड़ा था, इ यहाँ पर almost सब type के toys available है, बच्चों के लिए, apart from toys, बच्चों के लिए, जो भी important है, चीजे यहाँ पर है, game से लेके, सब चीजे यहाँ पर available थी, bicycle, electric bicycle, and you know, majorly toys, but बहुत सारी, you know, और भी चीजे यहाँ पर available थी, तो यह, मैं इतना ही explore कर पाया, मैंने जादा videos नहीं निकाले यहाँ पर, और voucher road में मुझे बहुत सारे और भी अलग-अलग shops थे, जैसे furniture के, बहुत shop से, which I couldn't explore, because मुझे इतना time नहीं मिल रहा था, तो हम लोग finally यहाँ से गए, फिर मैंने bus पकड़ के, यहाँ से निकल गय और जैसे ही मैं घर के आपे पहुच रहा था, मुझे left hand side पे Irish एक event चालू था, वो दिखा, तो मैं थोड़ा रुक के inquire किया, यह कितने बज़े तक है, and then I got to know that it's still 5 o'clock, तो मैं घर पे जाके प्रणिलो और प्रद्या को लेके आऊंगा यह event में, और वो ब्लॉग में कल continue क और उंगा, for now, bye